हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास नाइन्थ जिसका विषय हमारे पास गणित है, इसकी वर्कशीट नंबर 59 समझाऊंगी, जिसकी डेट है हमारे पास 23 November 2020। आज की वर्कशीट में भी हम वृत्त के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। आज कुछ और प्रमेय हम यहाँ सीखेंगे। देखो, आपने लास्ट क्लास में एक प्रमेय सीखी थी, वो क्या था कि एक चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण वृत्त के शेष भाग के किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दुगना होता है। ये आपने लास्ट वर्कशीट में किया था। किया था ना कि जो ये है, कौन सा कोण, पी ओ क्यू, वो क्या होगा, दुगना होगा किसके, पी ए क्यू के, ठीक है ना। तो वही चीज आपके पास यहाँ पर लिखी हुई है। अब आपको इसमें आगे थोड़ा क्या करना है खुद से। अब मान लीजिए जो ये आकृति है ना, आपने इसमें क्या किया, पी से इस क्यू को जोड़ दिया, तो देखो इस वाली आकृति में देखो ये जुड़ा हुआ है, जुड़ा है, तो हम पी और क्यू को मिलाकर जीवा पी क्यू बनाते हैं। ये जीवा बन गई, जीवा वही तो थी जो रेखाखंड वृत्त के दोनों साइड पे टच होती है, है ना। तथा तब कोण पी ए क्यू, अब जो ये वाला कोण है, ठीक है, को वृत्तखंड पी ए क्यू पी में बने कोण भी कहते हैं, ठीक है। तो ये इस पूरे वृत्तखंड में बना हुआ है पी ए क्यू पी पे, ठीक है ना। अब आपसे कह रहा है अगर हम वृत्त के किसी भाग पर एक बिंदु सी ले तो हम पाएंगे, अब मैंने पता है क्या किया, वृत्त पे एक और बिंदु ले ली सी, जैसे ये ए था ना, ऐसे एक सी भी ले ली, तो इसका मतलब जब ये वाला कोण जो है, ठीक है, ये इस वाले कोण का दुगना है, तो फिर इस वाले का भी होगा, होगा नहीं होगा, सेम वही तो है, तो वही मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। अब इससे आपके पास दो समीकरण आ गए, एक ये और एक ये। अब आप क्या करो, जब आप इन दोनों को हल करोगे तो आपको पता है ये दोनों तो एक जैसे हट जाएंगे, तो आपके पास बचेगा टू कोण पी सी क्यू और टू कोण पी ए क्यू, ठीक है। टू से टू कट गया, तो पी सी क्यू आपका कितना आ गया, पी ए क्यू के बराबर। इसका मतलब कोण सी आपका कोण ए के बराबर आ गया, तो ये दोनों कोण तो बराबर आ गए, आ गए नहीं आ गए। तो वही चीज आपके पास यहाँ लिखी है। इससे हमने पता है क्या पाया, इससे हमने ये पाया कि जीवा पी क्यू से बने वृत्तखंड में पी क्यू आधार पर वृत्त पे बने दोनों कोण बराबर होते हैं, ठीक है। तो अगर आप इस जीवा से, ठीक है, इस जीवा से बने वृत्तखंड पी क्यू पे दो कोण बनाओगे तो वो दोनों कोण क्या होते हैं आपके, बराबर होते हैं। तो एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं। तो ये हमारी एक और प्रमेय आज हमने यहाँ सीख ली कि अगर एक ही वृत्तखंड पे कोण बनेंगे तो वो दोनों कोण जो होते हैं वो बराबर होते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब आपसे कह रहा है आकृति में जीवा एम एन, ये एम एन, देखो ये मेरी जीवा भी है और ये मेरी व्यास भी है। क्यों? क्योंकि ये केंद्र से पास होके जा रही है, तो जो भी केंद्र से पास होके जाती है वो मेरी व्यास होती है, ठीक है ना। तो ये लिखा है जो कि वृत्त का व्यास भी है, वृत्त को दो बराबर वृत्तखंड में बांट रही है, बांट रही है ना दो, एक ये रहा और एक ये रहा। जब भी एक रेखाखंड, ठीक है, या फिर मैं बोलूं व्यास, वृत्त को दो भागों में बांटती है तो उसको क्या बोलते हैं, अर्धवृत्त बोलते हैं।
ठीक है, अब यहाँ पर आज हम एक और प्रमेय सीखने वाले हैं, ठीक है, वो क्या है देखो, आपको पता है जो एम ओ एन है कोण, वो दुगना है किसका, एम ए एन के, इसका दुगना होगा, ये भी हम पीछे करके आए हैं, करके आए ना ये वाली प्रमेय, और हमने लास्ट वर्कशीट में भी की थी, है ना। एक चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण वृत्त के शेष भाग के किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दुगना होता है। तो फिर ये तो मेरा 180 होगा एम ओ एन, ये 180 है, ऐसे ये 180 है, तो ये तो 180 है, तो इसका मतलब ये एम ए एन कितना आ गया, तो 180 को 2 से डिवाइड कर दो तो ये आपका 90 आ गया, आ गया नहीं आ गया। इसका मतलब जो अर्धवृत्त का कोण होता है ना वो हमेशा समकोण होता है, हमेशा, पर अर्धवृत्त का, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो अर्धवृत्त का कोण समकोण होता है, हमेशा 90 डिग्री का होता है। तो ये आपके पास यहाँ पर दूसरी प्रमेय आ गई। तो दो प्रमेय आज हमने सीख ली है, कौन कौन सी, एक हमने सीखी एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं, ठीक है, और दूसरी हमने सीखी अर्धवृत्त का कोण समकोण होता है, ठीक है ना। चलिए अब एक उदाहरण आपको दे रखा है, वो देखते हैं क्या है। कह रहा है आकृति में कोण पी क्यू आर जो है वो कितना है, 110 है, जहां पी क्यू तथा आर केंद्र ओ वाले एक वृत्त पर स्थित बिंदु है। तो कोण ओ पी आर ज्ञात कीजिए। देखो आपको O P R, O P R ये वाला कोण निकालना है, ये दे रखा है। तो अगर आप इस आकृति को ध्यान से देखो तो आपने ये सेम जो क्वेश्चन है ये आपने अपनी वर्कशीट नंबर 58 में किया है, क्वेश्चन नंबर 2 किया था जो हमें खुद से करने थे, उसमें क्वेश्चन नंबर 2 था, बस एक छोटा सा फर्क था, वो क्या है यहाँ पर 110 है, वहां पर 100 था ये। तो जिन बच्चों ने वर्कशीट नंबर 58 कर ली है तो उनको याद आ गया होगा, हाँ हमने ऐसा क्वेश्चन नंबर 2 किया था, याद है ना आप लोगों को। और जिन्होंने अभी तक नहीं किया है तो पहले आप worksheet 58 कर लीजिए, उसके बाद आप 59 कीजिएगा, ठीक है। तो ये मैं उदाहरण आपको यहाँ नहीं समझा रही हूँ क्योंकि मैंने ये आपको 58 में समझा दिया था, तो अब आप इसे खुद से करने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपको ये पता चले कि आपको worksheet 58 कितने अच्छे से आ गई, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम अपने क्वेश्चंस पे। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एक वृत्त पर ए बी सी और डी बिंदु है, ए सी और बी डी एक बिंदु ई पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं कि कोण बी ई सी जो है वो 130 है तथा कोण ई सी डी 20 है। बी ए सी ज्ञात कीजिए। देखो एक वृत्त पर आपको चार बिंदु दे रखे हैं, देखिए आप आकृति में देखिए चारों बिंदु को मैं मार्क कर देती हूँ, ये रही, ठीक है। अब कह रहा है जो ये ए सी और बी सी जो है ना यहाँ पर प्रतिच्छेद हो रही है ई पर, ठीक है, और इस तरीके से प्रतिच्छेद कर रही है कि आपको एक ये वाला कोण दे रखा है और एक ये वाला कोण दे रखा है। आपसे पूछ रहा है कि ये वाला कोण निकालो, ये, तो ये वाला कोण हम निकाले कैसे? तो देखो अगर मैं ये वाला कोण निकाल दूं तो फिर मेरा ये वाला कोण निकल जाएगा, क्योंकि अभी हम करके आए हैं कि एक वृत्त, एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं, है ना। तो जितना मेरा कोण डी होगा उतना ही मेरा कोण ए होगा। तो चलिए फिर पहले हम क्या करते हैं, कोण डी निकाल लेते हैं। तो कैसे निकालें अब हम कोण डी? तो देखो आप ये वाला कोण निकाल सकते हो, निकाल सकते हो ये रेखिक युग, युग में।
निकाल सकते हो ना? तो चलिए पहले हम ये वाला निकाल लेते हैं। तो कोण BEC जो है प्लस कोण CED is equals to 180 degree, ठीक है ना। तो यहाँ से मेरा कौन सा कोण आ जाएगा, यहाँ से मेरे, ये मेरे को दे रखा है 130 है, तो यहाँ से मेरा कोण आ गया CED, तो 180 माइनस 130 is equals to 50 degree, ठीक है। अब आपको पता है कि जो ये त्रिभुज है, कौन सा, कौन से त्रिभुज की बात कर रहे हैं हम, DEC की, इसके जो ये तीनों कोण है, एक कोण ये और एक कोण ये और एक कोण ये, तीनों कोणों का योग 180 होता है, होता है ना। चल, चलिए लिख लेते हैं, कोण CED प्लस कोण ECD प्लस कोण CDE, इन तीनों का योग होगा 180 डिग्री, ठीक है। एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 होता है। अब E वाला आपने अब भी निकाला है 50 डिग्री, C वाला आपको पहले से ही दे रखा है 20 डिग्री, हाँ D वाला नहीं दे रखा क्योंकि ये तो मुझको निकालना है, अगर ये निकाल लिया तो A निकल जाएगा, है ना। तो यहाँ से आपका CDE निकल के आ गया 180 माइनस 50 माइनस 20, ठीक है, तो 110 आ गया। तो इसका मतलब जो कोण CDE है वो किसके बराबर होगा, कोण BAC के, 110, ठीक है। लेकिन यहाँ मुझे वो प्रमेय लिखनी पड़ेगी, वो क्या है मेरे पास, एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं, ठीक है। अगर आपने ये नहीं लिखी और सीधा क्वेश्चन कर दिया तो ये गलत हो जाएगा फिर, ठीक है। तो कोण BAC आपके पास आ जाएगा 110, तो आपको ये प्रमेय जरूर लिखनी है, जब भी आप इन दोनों को इक्वल रखोगे तब आप ये प्रमेय जरूर लिखोगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन वन हमारा हो गया है, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास, आकृति में केंद्र ओ वाले एक वृत्त पर तीन बिंदु इस प्रकार हैं कि कोण BOC 30 है, कोण AOB 50 है, यदि चाप ABC के अंतरित वृत्त पर D एक बिंदु है तो कोण ADC ज्ञात कीजिए। तो आपको देखो ये दोनों कोण दे रखे हैं, ठीक है, और आपको ये वाला कोण निकालना है। ऐसा क्वेश्चन भी हमने अपनी वर्कशीट नंबर 58 में किया है, लेकिन वहां पर ये जो डिग्री है ना ये थोड़ी सी चेंज है, तो इसलिए हम यहाँ पर इसको दोबारा कर लेते हैं, ठीक है। बस डिग्री चेंज है, बाकी क्वेश्चन तो पूरा ही सेम है वही। तो देखो आपको पता है कि जो ये वाला पूरा कोण होगा ये इस वाले कोण का दुगना है, पता है ना आपको ये, तो इसका मतलब पहले मैं ये पूरा कोण निकाल लूं, ठीक है। तो इसका मतलब मेरे को क्या निकालना है यहाँ पर, AOC निकालना है। तो AOC इन दोनों से मिलके ही तो बना हुआ है ना, AOB प्लस BOC। तो एक मेरे को 50 दे रखा है, एक मुझे 30 दे रखा है, तो मेरा 80 आ गया AOC, ठीक है। अब आपको पता है कि जो ये है ADC।
वो ट्वाइस है, दुगना है किसके, AOC का। अब मुझे ADC तो नहीं पता, हाँ AOC मैंने अभी निकाला है 80 डिग्री, तो यहाँ से मैं ADC निकाल सकती हूँ। 80 अपॉन में 2 is equals to 40 degree, तो आपके पास ADC कितना आ गया, 40 डिग्री, और आपको यही निकालना था। लेकिन ये क्वेश्चन यहाँ पर अभी अधूरा है, क्यों? क्योंकि जब मैंने इनको दुगना किया तो यहाँ पर मैंने वो प्रमेय नहीं लिखी, वो लिखनी बहुत जरूरी है, ठीक है। और मैंने आपको लास्ट वर्कशीट में भी बताया था कि आपको ये याद करनी है प्रमेय, ठीक है ना। तो जिन बच्चों ने याद कर ली बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने याद नहीं की है वो इसको याद कर लेना, ठीक है। तो मैं जल्दी से ये प्रमेय लिख देती हूँ, फिर आपका ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। वृत्त के शेष भाग पर किसी बिंदु से किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दुगना होता है, ठीक है। आप इसको याद जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। अब आपका ये क्वेश्चन होता है यहाँ पर खत्म। इसी के साथ साथ हमारी वर्कशीट नंबर 59 भी खत्म होती है। अब वर्कशीट नंबर 50 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.